दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने एंड्रॉयड फोन में deleted photos, deleted videos, deleted screenshot, deleted audio recording, voice recording, call recording सब कैसे वापस ला सकते हो। इसके मुख्य तौर पर दो तरीके हैं, आसान और मुश्किल। पहले आसान की बात करते हैं। आसान तरीका, आजकल जितने भी मॉडर्न फोन्स हैं सब में रिसाइकल बिन फीचर आ गया है। मतलब अगर आप कोई फोटो वगैरह डिलीट करते हो तो 30 दिन तक वो रिसाइकल बिन में रहता है, जैसे कंप्यूटरों में रहता है, ऐसे आप उसे रिस्टोर कर सकते हो, ईजिली देख सकते हो फोटो। मतलब दो स्टेप, दो स्टेप में कोई भी चीज़ डिलीट होती है। कंप्यूटर में ऐसा ही होता है ना, कोई फाइल डिलीट करते हो तो वो रिसाइकल बिन में जाती है, फिर जब रिसाइकल बिन से आप रिस्टोर कर सकते हो या तो रिसाइकल बिन को खाली कर दो, हमेशा के लिए चली जाती है। ये बहुत आसान तरीका है और अगर, अगर आपके पास मॉडर्न स्मार्टफोन है जो ये फीचर देता है तो आप इजीली कर सकते हो, तब तो आप ये वीडियो शायद देख ही नहीं रहे होंगे, ये तो सब जानते हैं। एक दूसरा तरीका जो थोड़ा मुश्किल है और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सिद्धांत पर काम करता है। आपको पता है कि आपके मेमोरी कार्ड में, आपके पेन ड्राइव में, एसएसडी हार्ड डिस्क में डेटा डिलीट करने के बाद भी रहता है, वो कहीं जाता नहीं है, बस उसका नाम वहां से हट जाता है। वो तब तक रहता है जब तक उस जगह पर कोई दूसरा डेटा ना आ जाए। जैसे आपने अपना मेमोरी कार्ड अगर फॉर्मेट किया तो उसमें फॉर्मेट करने के बाद भी आपको तो दिख रहा है वो खाली है, लेकिन उसमें वो डाटा है जो पहले था, वो तब तक रहेगा जब तक आप दूसरा डेटा उस कार्ड में नहीं भर देते, राइट। एक एग्जाम्पल के तौर पे बताता हूं कि एक स्कूल है, स्कूल में एक लड़का है जिसका नाम है रमेश। रमेश ने अपना नाम लिखवा दिया रजिस्टर में स्कूल में, लेकिन उसने फीस नहीं भरी, जिसकी वजह से रमेश का नाम कट गया। तो रमेश का नाम स्कूल के रजिस्टर से कटा है, तो स्कूल के लिए रमेश नहीं है, लेकिन क्या सही में रमेश नहीं है? रमेश तो है, बस उसका नाम कटा है। सेम यहां पर भी वो फाइल का सिर्फ नाम कटा है, फाइल अभी भी वहीं स्टोर्ड है, वो जब तक रहेगी जब तक कोई दूसरी फाइल उसकी जगह नहीं भर लेती। तो एक के ऊपर एक वैसे भरती चली जाती है, तभी वो पीछे वाली हटती है। तो अगर आप कुछ ऐसा डिलीट करना चाहते हो कि वो फिर कभी रिकवर ना हो पाए, तो आपको क्या करना है, अपने मेमोरी कार्ड को पहले भरो, फिर उसे पूरा फॉर्मेट करो, फिर भरो, फॉर्मेट करो, तीन चार बार ऐसे करो तो आपका वो कंप्लीटली वाइप आउट होगा, कि उसमें भी चांसेस है रिकवर होने के, बट ये एक सेफ प्रैक्टिस है। तो ऐसे सॉफ्टवेयर भी आते हैं जो कंप्लीटली वाइप भी करके बहुत रैंडम डेटा भर देते हैं, फिर, फिर फॉर्मेट करते हैं, फिर कुछ भी भर के कर देते हैं। इससे क्या होता है, डेटा रिकवर नहीं हो सकता। बट हम तो यहां पर चाहते हैं कि डेटा रिकवर हो, तो आप किसी स्पेशल सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर सकते हैं। कंप्यूटर के लिए रिकवर करने के सॉफ्टवेयर आते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग, पर ज़्यादातर मेरे को दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि ये पेड बेसिस पर होते हैं, ये इसके लिए आपको पैसे देने पड़ते हैं। जो फ्री वाले सॉफ्टवेयर होते हैं वो कुछ लिमिट तक ही डेटा रिकवर करते हैं, बट कर देते हैं। अगर आप डेटा रिकवर करना चाहते हो तो उस उस, उस स्टोरेज को, उस फोन को, उस मेमोरी कार्ड में और कुछ मत भरो, स्टॉप कर दो। अगर आप उसे रिकवर करना चाहते हो और कुछ डेटा भरते रहोगे तो आपकी फाइल चली जाएंगी, राइट। तो मैं दिखाता हूं आपको कि मोबाइल से आप कैसे कर सकते हो। देखो भाई, कोई ऐप को प्रमोट करने का मेरा बिल्कुल भी मन नहीं, मैं यहाँ कॉन्सेप्ट को प्रमोट करने आया हूं। तो मैं यहाँ पर एप्लीकेशन के नाम वगैरह शायद हाइड कर दूं।
बस मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये चीज़ काम कैसे करती है। आप दुनिया की कोई भी ऐप इस्तेमाल करो, बट मेक श्योर वो सिक्योर हो, सेफ हो, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि फ़ोन में कैसे रिकवर करते हैं डिलीटेड डेटा को।
तो दोस्तों जैसे कि मेरे पास ये एंड्रॉयड फ़ोन है, तो यहाँ पर जो पहला तरीका मैंने आपको बताया था कि गैलरी में जाए जाते हैं, ये मेरी कुछ फ़ोटोज़ और वीडियोज़ हैं। अब कुछ डिलीटेड आइटम्स देखना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रैश मिलता है। ये रिसाइकल बिन हो सकती है, ट्रैश, डिलीटेड फाइल्स, अलग-अलग फ़ोन का अलग-अलग हिसाब है, तो वो आप देख सकते हैं। तो ट्रैश पे जाइए तो ये देखिए इनके ख़त्म होने में 29 डेज़ हैं। जैसे मैंने आपको कहा था 30 दिन के लिए वो रहते हैं। तो अगर आपके फ़ोन में ये फीचर है या आपने ये इनेबल कर रखा है तो आप इस पे जाइए, सिंपली अपने फ़ोटो को सेलेक्ट कीजिए और उसे रिस्टोर कर दीजिए, तो रिस्टोर हो गया, आपकी मेन गैलरी में आ गया। ये पहला तरीका है। दूसरा तरीका एक सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करके, यहाँ पर देखो यार ये कोई मैं स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, आप चाहें तो कोई भी सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने बस एक कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने के लिए इस ऐप का इस्तेमाल किया है। मैं रिकमेंड नहीं करता कि आप यही इस्तेमाल करो, आप कोई भी इस्तेमाल करो, ठीक है। तो ये डिस्क डिगर को ओपन कर लिया। ये डिस्क डिगर नाम की कोई ऐप है, ऐसी बहुत सारी ऐप आती हैं। इनकी प्रॉब्लम ये होती है कि ये बहुत एड्स वगैरह दिखाती हैं अजीब अजीब, तो बिना ऐड वाली मिले तो दे ले लेना पैसे दे के, या फ्री वाली है तो फ्री वाली ले लेना, जैसे आपका मन हो, ठीक है। तो स्टार्ट बेसिक्स फ़ोटो स्कैन से हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जितनी भी डिलीटेड फाइल्स हैं देख सकते हो, वो सारी यहाँ पर आ गई, ठीक है। जैसे ये मेरे ग्राफिक्स कार्ड की फ़ोटो है जो डिलीटेड है ये, और बहुत सारी ऐसी फ़ोटोज़ भी है जो डिलीटेड नहीं है, तो पूरा ही स्कैन करके भेज देता है ये, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले सेलेक्ट करते हैं ये फ़ोटो और इसे रिकवर कर देते हैं, इसे हम सेव कर देते हैं कस्टम लोकेशन पे। तो हम यहाँ पर यूज़ दिस फोल्डर कर देते हैं और ये अलाउ कर देते हैं, नो थैंक्स कर देते हैं। अब हमारी रिकवरी कंप्लीट हो गई है। ऐसे हम अपने फ़ोटो को डिलीटेड को रिकवर कर सकते हैं।
और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन जरूर दबाना। Thank you so much and good bye.